हेलो गाइज जी शुरी कोतर गाइज आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ 5G के बार में तो 5G इंडिया में कब लांच होने वाला है 5G नेटवर्क कब हमें देखने के लिए मिलेगा इंडिया में कब हम 5G यूज कर पाएंगे और 5G जो स्मार्टफोन से वो कब लांच होने वाला है कॉम्प्लिटली आज इस वीडियो में मैं बता नहीं वाला हूँ तो अगर आप लोग यह सब जानना चाहते हैं तो ये वीडियो एकदम एंट एक जरू देखते रहे ना और अगर अब अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना पास मुझे बिल बटन है उजह भी एनेबल कर देना तो यार रिसंटी जो टेली कम मिनिस्टर है रभी शंकर प्रसाद उन्होंने कुछ दिन पहले इस मन्त के शुरू-शुरू में दो नया एनॉंसमेंट रिगारिंग 5G कर रहा था तो यार उन्होंने पहले एनॉंसमेंट जो किया था वह है एक सो दिन के अंदर 5G का जो ट्र जो नेटर्क कॉंपनी है वह वह 5G का स्पेक्ट्राम खरीते है और उसके बाद जो कॉंपनी से वह अपना इंफ्रस्ट्रक्चर होता है 5G इंफ्रस्ट्रक्चर वह रेडी करेगा और उसके बाद हमें देखने के लिए मिलेगा तो यह बहुत ही लंबा एक प्रोसेस हम बोल बहुत ही अच्छा स्प्रीड बहुत ही ज्यादा स्प्रीड हमें देखने के लिए मिलेगा यहाँ लेकिन इंडिया में 5G की इस प्रोसेस में बहुत सरी प्रोब्लम भी हो सकता है तो उसके बार में तो आप लोगों को बोलने की कुशिश करता हो तो हमरे यहाँ पर जो जो अब के टावर है बोखी में टावर्टावर की बात करेंह और गाया है अभी के टावर बी जो चाहिकर है वह जो तन차 शरी नहीं एक जायादा हद तक देखनी के लिए नो नेटवर्ग नो अक्वरेज यहाद करने के लिए हमारे जो इंडिया में जो चुन टावराइज उनसे लेकिन इंडिया में 22% तो ऐसे में सब टावर को फाइबराइस करना होगा लेकिन अगर 5G आता है तो कुछ कुछ सीटिस को छोड़ कर हमें 5G नहीं देखने के लिए मिलेगा तो इसका सॉलुशन है सब टावर को फाइबराइस करना होगा और 5G का इंफर स्ट्रेक्चर जो है और वो सब रेडिगरना होगा और यह सब प्रोसेस कॉंपलीट करने कर देखने करते करते हैं रहा हम बोल सकते हैं पर एक दमशियर नहीं है कुछ सब जगा में हमें 5G नहीं है कि 2021 में कुछ पहले-पहले कुछ सीटिस में ही देखने के लिए मिलेगा उसके बाद 202 भी हो सक लेकिन 2021 में 5G तो लाँच हो जाएगा इंडिया में यह हम बोल सकते है और गाइस बात कर अगर 5G फोन की इंडिया में लाँचिंग की तो बहुत सरी कंट्री में 5G फोन लाँच हो गया है और जो नया Qualcomm का X50 modem है वो 5G सपोर्ट करता है अब तो 5G VPS आपको स्पीज देखने के लिए मिलेगा उसमें मतब उसका कैपेबल है लेकिन इंडिया में कोई भी 5G फोन अभी के टाइम में लाँच नहीं हुआ है लेकिन आने वाले टाइम में हम बोच सकते हैं बहुत सरी 5G फोन अभी के टाइम में लाँच हो गया है जो OnePlus 7 Pro की 5G वेरेंट भी में लाँच हुआ था एक वो इंडिया में नहीं आया था तो काफी है तक हम बोल सकते 2020 में या फिर 2019 के एंड में हम बोल सकते वो सब फोन लाँच हो जाएगा तो ऐसे में कुछ फोन का नाम बोलना वेरेंट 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 वेरे देखने के लिए के लिए 2020 में ऐसा नूब्या ने अबिशियली स्टेट्में ये दे दिया है और Realme बहुता है कि वो अपने बजट सिरीज में 5G स्माटफोन देगा तो realme की तरब से सबसे पहला स्मार्टफोन मतब realme ऐसे बोलता है कि सबसे पहला स्मार्टफोन जब बजेट में आता है उसमें हमें 5G देखने के लिए मिलेगा तो यह अच्छा होने बाला है बोल सकते हैं और जैसे कि 5G भी लाँच हो जाएगा कुछ यार की अंदर तो ऐसे में भूसरी फोन हमें देखने के लिए मिलेगा 5G केपबल जो जिसमें हमें क्वालकॉम का X50 मोटम देखने के लिए मिलेगा और यह जो स्नेपड़ागन 855 मतलब यह 5G केपबल है मतलब 5G का जो क्वालकॉ हमें देखने के लिए मिलेगा तो यही है बात 2020 के अराउंड हमें 5G स्मार्टफोन देखने के लिए मिलेगा और काफी हते हम बोल सकते कि 5G भी लॉंच हो जाएगा 2020 की एंड में या फी 2021 में तो अभी के टाइम में हम यहीं बोल सकते और आप मुझे नीजे कॉमेंट में तो फिलाल के वीडियो में इतना ही उमीद कर था कि अपको अगर एपको वी बसंद आया है तो वीडियो कजिए लाइकन शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना तो मिलत हो अपको नियुद एक स्टाइट वीडियो में तैब क्लिया जाए हिन्थ बंदे मात व प्सक्राइब।